हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि कैसे आप घर बैठे बैठे अपने driving license के लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। तो जैसा कि आपको पता ही है कि अगर आप किसी भी व्हीकल को ड्राइव करने की सोचते हैं तो आपके पास एक मोस्ट इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट यानी कि आपके पास एक लाइसेंस होना बहुत ज़रूरी है। तो अगर आपकी एज 18 ईयर हो जाती है तो आप क्या करते हैं, अपने लर्नर्स लाइसेंस के लिए अप्लाई करते हैं। तो इसके लिए आपको एक टेस्ट भी देना होता है और फिर आप क्या करते हो, same Parivahan dot G O V dot in site पर विजिट करके अपने लाइसेंस को डाउनलोड भी कर सकते हैं। बट इसके बाद हमें क्या करना होता है, अपने driving license के लिए ऑनलाइन अप्लाई करना होता है। तो driving license के लिए ऑनलाइन कैसे अप्लाई करना है, कंप्लीट डिटेल आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे।
driving license के लिए ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए सबसे पहले हमने गूगल क्रोम में Parivahan dot G O V dot in enter करना है। तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको शो होगा। यहाँ हमारे पास टॉप पर जो लिंक आएगा, हमने उसी लिंक पर क्लिक करना है। तो यहाँ हम परिवहन डिपार्टमेंट के ऑफिशियल पेज पर एंटर हो जाएंगे। यहाँ हमारे पास लाइसेंस रिलेटेड सर्विसेज में बहुत सारे ऑप्शंस गिवन हैं। यहाँ हमने ड्राइवर्स लर्नर्स लाइसेंस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो यहाँ हमने अपनी स्टेट सिलेक्ट करनी है। तो जैसे ही हम यहाँ पर अपनी स्टेट सिलेक्ट करेंगे तो हम यहाँ अपनी स्टेट के ऑफिशियल पेज पर एंटर हो जाएंगे। यहाँ हमारे सामने कॉन्टैक्टलेस लाइसेंस सर्विसेज से रिलेटेड एक पॉपअप ओपन हो जाता है। तो यहाँ हमने स्किप वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो यहाँ हमने अप्लाई फॉर लर्नर्स लाइसेंस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो यहाँ हमारे पास लर्नर्स लाइसेंस के लिए अप्लाई करने के लिए डिफरेंट डिफरेंट स्टेजेस गिवन हैं।
सबसे पहले हमने एप्लीकेशन डिटेल्स एंटर करनी है, अपने डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं, फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड करने हैं, फ़ी पे करनी है, पेमेंट स्टेटस को वेरीफाई करना है, रिसिप्ट को प्रिंट करना है और एलएल स्लॉट बुक करना है। तो ये सारे स्टेप्स हमने यहाँ पर कंप्लीट करने हैं और कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो यहाँ हमारे पास थ्री ऑप्शंस गिवन हैं। क्या आपका driving license या फिर जो आपका लर्नर्स लाइसेंस है वो कभी होल्ड हुआ है, तो आप यहाँ पर सेकंड और थर्ड ऑप्शन सिलेक्ट करोगे। अगर आपका जो एप्लीकेंट है यानी कि जिसका आप लाइसेंस अप्लाई कर रहे हैं उसका driving license और लर्नर्स लाइसेंस कभी भी होल्ड नहीं हुआ है, तो इसके लिए हमने यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन ही सिलेक्ट करना है और सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब नेक्स्ट स्टेप है ऑथेंटिकेशन। मीन्स आप यहाँ आरटीओ ऑफिस विजिट करके अपने लाइसेंस को अप्लाई करना चाहते हैं या फिर ऑनलाइन मोड से अप्लाई करना चाहते हैं। तो हम यहाँ पर ऑनलाइन मोड से अप्लाई करना चाहते हैं, तो इसके लिए हमने यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन सिलेक्ट करना है और सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ आपने ओके के ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो अब यहाँ हमारी स्टेट ऑलरेडी सिलेक्टेड है। हमने यहाँ पर आधार नंबर वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है, नीचे आपने अपना आधार नंबर एंटर करना है और जनरेट ओटीपी वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है।
अब हमारे आधार रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। हमने वो सेम ओटीपी यहाँ पर एंटर करना है। नीचे तीनों चेक बॉक्सेस पर टिक करना है और ऑथेंटिकेट के ऑप्शन पर क्लिक करना है।
इतना करते ही आप यहाँ देख सकते हैं हमें एप्लीकेशन डिटेल्स यहाँ पर शो हो जाती हैं। ये डिटेल्स आधार कार्ड से ऑटोमेटिकली फैच कर ली जाती हैं। जो डिटेल्स यहाँ पर मिसिंग हैं हम वो खुद से एंटर करेंगे और प्रोसीड के ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ हमने ओके के ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ भी हमारी कुछ डिटेल्स ऑलरेडी फिल हैं, जो फिल नहीं हैं वो हम यहाँ पर खुद से फिल करेंगे। तो यहाँ हम अपनी क्वालिफिकेशन सिलेक्ट करेंगे, अपना ब्लड ग्रुप एंटर करेंगे। Then अगर आपके पास लैंडलाइन नंबर अवेलेबल है तो आप यहाँ पर एंटर करोगे, अदरवाइज़ मैंडेटरी नहीं है। अब हमने यहाँ पर अपनी ईमेल आईडी एंटर करनी है, आपने अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है, एमरजेंसी मोबाइल नंबर भी एंटर करना है। Then हमने आइडेंटिफिकेशन मार्क एंटर करना है। मीन्स अगर आपकी बॉडी पर किसी भी टाइप से कोई मार्क है तो आप वो यहाँ पर एंटर करोगे।
तो अब नीचे हमने यहाँ पर अपना एड्रेस एंटर करना है। यहाँ हमारे प्रेजेंट एड्रेस और परमानेंट एड्रेस से related details automatically Aadhaar card से फैच कर ली जाती हैं। जो डिटेल्स यहाँ पर मिसिंग हैं हमने सिर्फ वही डिटेल्स यहाँ पर एंटर करनी है। अब हमसे यहाँ पर पूछा गया है कि आप इस एड्रेस पर कितने टाइम से रह रहे हैं, तो आप यहाँ पर वो टाइम पीरियड एंटर करोगे। अब यहाँ हमने सिलेक्ट करना है कि हम यहाँ किस टाइप के व्हीकल के लिए अपने लाइसेंस के लिए अप्लाई करना चाहते हैं। तो अगर आप यहाँ पर नॉन ट्रांसपोर्ट व्हीकल ड्राइव करना चाहते हैं तो फर्स्ट ऑप्शन सिलेक्ट करोगे। अगर आप लाइट मोटर व्हीकल ड्राइव करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर ये वाला ऑप्शन सिलेक्ट करोगे। तो साइड में आप यहाँ देख सकते हैं वही ऑप्शन यहाँ पर ऐड हो जाता है। अब यहाँ हम मोटरसाइकिल विद गियर और लाइट मोटर व्हीकल लाइसेंस के लिए अप्लाई कर रहे हैं। तो अब नीचे हमसे पूछा गया है कि क्या आप एप्लीकेंट ने किसी ड्राइविंग स्कूल से ट्रेनिंग ली है, तो यहाँ एप्लीकेंट ने ड्राइविंग स्कूल से ट्रेनिंग ली है, तो हम यहाँ पर यस वाला ऑप्शन पर टिक करेंगे। अब हमने यहाँ पर सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म फिल करना है। इसके लिए हमने यहाँ पर सेल्फ डिक्लेरेशन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ हमसे फिजिकल फिटनेस से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस पूछे गए हैं, इनके आंसर्स हम अपने अकॉर्डिंग यस या नो में देंगे तो और सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ हमने ओके के ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो अब हमसे यहाँ पूछा गया है in case of accidental death आप अपने ऑर्गन्स डोनेट करना चाहते हैं। अगर आप करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर यस वाला ऑप्शन सिलेक्ट करोगे, अदरवाइज़ आप यहाँ पर नो वाला ऑप्शन सिलेक्ट करोगे। नीचे हमने कैप्चा कोड एंटर करना है और सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ हमने ओके के ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो इतना करते ही कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको शो होगा। यहाँ आपको एप्लीकेशन नंबर भी मिल जाता है, आपका name, date of birth, gender, father's name, ये सारी डिटेल्स आपको यहाँ पर शो होंगी। तो आपने यहाँ नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ आपने अपना एप्लीकेशन नंबर एंटर करना है, डेट ऑफ बर्थ एंटर करनी है, कैप्चा कोड एंटर करना है और सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करना है।
तो अब यहाँ आपके आधार कार्ड से आपकी सारी डिटेल्स और फ़ोटो फैच कर ली जाती हैं और यहाँ नीचे लिखा भी हुआ है कि आपकी एप्लीकेशन यहाँ सक्सेसफुली सबमिट हो जाती है और आपको यहाँ पर आरटीओ ऑफिस विजिट करने की भी कोई ज़रूरत नहीं है। तो आप यहाँ देख सकते हैं, हमने यहाँ first two step successfully complete कर दिए हैं। अब नेक्स्ट स्टेप है अपलोड फ़ोटो एंड सिग्नेचर। तो यहाँ हमारी फ़ोटो आधार कार्ड से ऑलरेडी फैच कर ली गई है, तो हमने यहाँ पर अपनी फ़ोटो अपलोड नहीं करनी है। तो अब सिर्फ हमने यहाँ पर अपने सिग्नेचर अपलोड करने हैं। तो इसके लिए हमने इसी ऑप्शन पर क्लिक करना है और प्रोसीड के ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो यहाँ हमारी फ़ोटो ऑलरेडी अपलोड है, हमने अपने सिग्नेचर अपलोड करने हैं। इसके लिए हमने अपलोड सिग्नेचर वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो हमारे सिग्नेचर यहाँ पर अपलोड हो जाएंगे। अब हमने यहाँ पर save photo and signature image file वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ लिखा हुआ है अपडेटेड सक्सेसफुली, मीन्स हमारी फ़ोटो और सिग्नेचर सक्सेसफुली अपलोड हो चुके हैं। अब हमने नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब आप यहाँ देख सकते हैं थर्ड स्टेप भी हमारा यहाँ पर कंप्लीट हो जाता है। नेक्स्ट स्टेप है ई साइन डॉक्यूमेंट। तो हमने यहाँ इस ऑप्शन को सिलेक्ट करना है और प्रोसीड के ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो यहाँ आपको एप्लीकेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ शो हो जाएगी। हमने यहाँ पर सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो यहाँ हमने ओके के ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो यहाँ हमने नीचे आधार बेस्ड ई साइन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ हमने आधार नंबर वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है और नीचे अपना आधार नंबर एंटर करना है। Then आधार ओटीपी वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है और गेट ओटीपी वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो हमारे आधार रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। हमने वो सेम ओटीपी यहाँ पर एंटर करना है, टर्म्स को एक्सेप्ट करना है और सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो आप यहाँ देख सकते हैं हमारे e sign document successfully upload हो चुके हैं। हमने यहाँ पर नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब हमारा जो नेक्स्ट स्टेप है वो है फ़ी पेमेंट का। हमने यहाँ पर फ़ीस पे करनी है, तो इसके लिए हमने यहाँ पर फ़ी पेमेंट वाले ऑप्शन को ही सिलेक्ट करना है और प्रोसीड के ऑप्शन पर क्लिक करना है। इतना करते ही आपको यहाँ पर फ़ीस शो हो जाएगी। हमने यहाँ पर फाइव हंड्रेड रुपीज़ की पेमेंट करनी है। यहाँ लाइसेंस वाइज भी फ़ीस शो हो जाएगी। अब नीचे हमारे पास पेमेंट ऑप्शंस भी गिवन हैं। हम यहाँ अपना बैंक सिलेक्ट करेंगे, then captcha code enter करना है और पे नाउ के ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो यहाँ भी आपको आपकी सारी डिटेल्स शो होंगी। हमने नीचे I agree के चेकबॉक्स पर टिक करना है और प्रोसीड फॉर पेमेंट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो अब हमारे पास पेमेंट करने के लिए डिफरेंट डिफरेंट मोड्स गिवन हैं। हम यहाँ पर debit card, internet banking, UPI, wallets किसी भी मोड से पेमेंट कर सकते हैं। तो एक मोड सिलेक्ट करने के बाद हमने यहाँ पर पे नाउ के ऑप्शन पर क्लिक करना है और फाइव हंड्रेड रुपीज़ की पेमेंट करनी है। तो जैसे ही हमारी पेमेंट यहाँ पर डन हो जाएगी तो यहाँ आपको स्टेटस में सक्सेस शो हो जाएगा। तो आपने यहाँ पर click here for print receipt वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो आप यहाँ देख सकते हैं यहाँ फ़ी पेमेंट में भी कंप्लीटेड लिखा हुआ है।
अब लास्ट स्टेप है एल एल स्लॉट बुक का। तो ये स्टेप एग्जम्प्टेड है। तो अब नीचे मेंशन है please watch road safety tutorial before proceeding L L test. Means L L test करने से पहले आपको रोड सेफ्टी ट्यूटोरियल वॉच करना होगा। मींस एक वीडियो को हमने कंप्लीट वॉच करना है। इसके लिए हमने क्लिक here वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो अब रोड सेफ्टी ट्यूटोरियल देखने के लिए हमने यहाँ पर जनरेट ओटीपी वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो नीचे जो मोबाइल नंबर मेंशन है इसी सेम मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। हमने वो सेम ओटीपी यहाँ पर एंटर करना है, लैंग्वेज सिलेक्ट करनी है। आपके पास यहाँ पर टू ऑप्शंस हैं कि आप इस टेस्ट को हिंदी लैंग्वेज में कंप्लीट करना चाहते हैं या फिर इंग्लिश लैंग्वेज में कंप्लीट करना चाहते हैं। तो आपने यहाँ पर अपनी लैंग्वेज सिलेक्ट करनी है और सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो यहाँ से आप वीडियो को वॉच कर सकते हैं। आपने यहाँ पर कंप्लीट वीडियो को वॉच करना है, कोई भी पार्ट मिस नहीं करना है। तो अगर आप कंप्लीट वीडियो वॉच कर लेते हैं तो यहाँ मेंशन हो जाएगा you have successfully viewed the tutorial video. तो आपने यहाँ पर सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ हमने प्रोसीड फॉर एलएल टेस्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और ऑनलाइन एलएल टेस्ट को कंप्लीट करना है। तो ये टेस्ट एमसीक्यू बेस्ड टेस्ट हैं और बिल्कुल सिंपल से क्वेश्चंस होते हैं, आपने इनके आंसर्स करने हैं। तो अगर आप ये टेस्ट क्वालिफाई कर लेते हैं तो आपका जो लर्नर्स लाइसेंस है वो यहाँ पर बन जाता है और आप इस लाइसेंस को आप ऑनलाइन डाउनलोड भी कर सकते हैं। इसको डाउनलोड कैसे करना है कंप्लीट डिटेल्ड वीडियो आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगी, आप वहाँ जाकर देख सकते हैं।
I hope आपको क्लियर होगा कि कैसे आप घर बैठे-बैठे अपने driving license के लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। आपको कंप्लीट स्टेप क्लियर होंगे। अगर आपको फिर भी कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। So this is the end of my video. अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for listening and thank you everyone.